खबरों की दुनिया में हर खबर है खास, लेकिन जो खबरें बढ़ाती हैं आपका हौसला और आपका विश्वास, ऐसी तमाम खबरों को देश भर से हम समेट कर लेकर आते हैं अपने इस खास प्रोग्राम के जरिए। नमस्कार, मैं हूं शहला निगार और आप देख रहे हैं हमारा ये विशेष कार्यक्रम Good News जज़्बा India का। यहाँ होती हैं आम लोगों की बहुत खास कहानियां जो प्रेरणा देती हैं, कुछ कर गुजरने का जज्बा देती हैं। तो देर किस बात की है, चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस विशेष प्रोग्राम की। ज़रूरतमंद बच्चों को मुफ्त शिक्षा देने की तो बहुत सारी खबरें आपने देखी होंगी, लेकिन आज हम आपको उससे भी आगे की एक खबर दिखाने जा रहे हैं। जी हाँ, आपको एक व्यक्ति से मिलवाने जा रहे हैं, पश्चिमी चंपारण के बेतिया के रहने वाले हैं और इनकी खासियत ये है कि ये बच्चों को मुफ्त में शिक्षित तो कर ही रहे हैं, साथ ही साथ उन्हें शिक्षण सामग्री भी मुफ्त में प्रदान कर रहे हैं। और तो और किसी बच्चे के पाँव में कांटा ना चुभे, कंकड़ ना चुभे नंगे पैर चलने के कारण, इसलिए इन बच्चों को मुफ्त में चप्पल भी पहना रहे हैं और इसीलिए प्यार से लोग इन्हें स्लीपर मैन कहते हैं।
पश्चिम चंपारण के बेतिया में जरूरतमंद बच्चों की पढ़ाई में लगने वाले आवश्यक सामग्री, कलम, copy, rubber, scale, instrumental box, chalk के साथ साथ उन्हें रखने के लिए बैग बांटते ये हैं स्लीपर मैन टीम के सदस्य, जो बच्चों को शिक्षा सामग्री तो उपलब्ध कराते ही हैं, साथ ही बच्चों के पैरों में कंकड़ पत्थर से बचाने के लिए बच्चों के पैरों की साइज के अनुसार स्लीपर भी पहनाने का काम करते हैं और इसीलिए बच्चे और आम लोग प्यार से इन्हें स्लीपर मैन बुलाते हैं। यह सब सामग्री वह सप्ताह में 2 दिन बुधवार व बृहस्पतिवार को जिले में चल रहे एकल विद्यालय के बच्चों व बच्चियों को मुफ्त में देते हैं।
यहाँ पर बहुत ही गरीब तबके के बच्चे पढ़ते हैं, जो कि हालांकि गांव से संबंधित रखते हैं और उनके पिताजी के पास ऐसा कुछ नहीं होता कि वो उन बच्चों के लिए बैग दे सकें, स्लीपर दे सकें, कॉपी दे सकें पूरे सालों भर। तो किसी को किसी को कुछ तो करना पड़ेगा, नहीं तो ये बच्चे तो वहीं रह जाएंगे फिर। तो इसी क्रम में हमारे ऑर्थो केयर स्लीपर मैन टीम ने ठाना कि एजुकेशन ही हमारा मंत्र है, जब तक है इन बच्चों का मान तब तक है हमारी है ये हमारी एजुकेशन की जो हमारी पॉलिसी है, जो हम ये चाहते हैं कि ये बच्चे पढ़ लिख कर आगे बढ़ें।
जिले में फिलहाल 150 से अधिक एकल विद्यालय हैं। विद्यार्थियों के बीच जब यह पठन सामग्री के साथ स्लीपर दिया जाता है तो उनके चेहरे की खुशी एक अलग एहसास देती है। गौरतलब है कि डॉक्टर उपेंद्र कुमार भी KR उच्च विद्यालय के 95 बैच के विद्यार्थी हैं। इस बैच के सभी विद्यार्थियों का संकल्प 95 नाम से एक ग्रुप बना हुआ है, जिसमें कोई आज के समय में चिकित्सक है तो कोई सिविल सेवा में है, कोई व्यवसायी है तो कोई शिक्षक है। समय समय पर सभी अपने अपने स्तर पर गरीबों व असहायों की सेवा में तत्पर रहते हैं।
ये जैसे कि स्लीपर हो गया, ये कोलकाता से आता है। बैग हो गया, वो कोलकाता से आता है। बाकी सब स्टेशनरी का सामान पटना से आता है। और ये सब hospital, ortho care hospital provide करता है। ये सब 3000 प्लस बच्चा सबको दे चुके हैं हम लोग।
इन विद्यार्थियों में कोई आगे चलकर बैंक का मैनेजर बनना चाहते हैं तो कोई कलेक्टर, तो कोई टीचर।
आज हम लोगों को बैग, कलम, पेंसिल, कॉपी सब दिए हैं, स्लीपर दिए हैं। हम लोगों को आगे जाकर बैंक का मैनेजर बनना है। कॉपी, पेन, कलम, पेंसिल, स्टूमर बॉक्स दिए हैं। मैं बड़का होकर टीचर बनना चाहती हूँ।
वहीं यहाँ शिक्षा दे रही आचार्य इंदु देवी ने बताया कि यहाँ काफ़ी गरीब तबके के बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं। यह विद्यालय सुबह 6 बजे से 8 बजे तक चलता है। वे काफ़ी खुश हैं कि यहाँ पढ़ने वाले बच्चों को सामग्री प्रदान की जाती है।
गरीब घर के सब बच्चा यहाँ पे आता है पढ़ने के लिए और उपेंद्र भैया जो है डॉक्टर साहब हम लोग के बच्चे के लिए पेन, बैग, कॉपी, कलम या बैग, चप्पल सब बच्चों के लिए दिए हैं। और विद्यालय हम 5 से 6 से 5 6 ये सब पढ़ाते हैं विद्यालय में। गरीब वाला बच्चे मेरे घर यहाँ आते हैं। उसके बाद हम लोग, आप लोग भी इसी तरह बच्चों को सहयोग करते तो बच्चा सब पढ़ने में मन लगाते और गरीब घर के बच्चा सब है लोग।
अलग अलग कंपनियों में कार्यरत सभी स्वयंसेवी एक टीम वर्क के तहत यह काम करते हैं। कोशिश समाज को बेहतर बनाने की दिशा में अपनी ओर से कुछ न कुछ योगदान देने की है। Good News जज़्बा India के लिए बेतिया से आशीष कुमार की रिपोर्ट।
तो है ना ये खबर अपने आप में बहुत खास। ये एक अलग हौसला देती है, कुछ कर गुजरने का जज्बा देती है। और अब आपको मिलवाते हैं तेलंगाना के KN Rajshekhar से। ये अपने आप में बहुत खास काम कर रहे हैं। जी हाँ, पर्यावरण संरक्षण के लिए प्रयास कर रहे हैं और लगभग 1500 दिनों से हर दिन एक पौधा लगाते हैं। मकसद है हरियाली फैलाना और दूसरों को भी ऐसा करने के लिए प्रेरित करते हैं।
मिलिए तेलंगाना के सिंगरैनी कोलियरिज के कर्मचारी KN Chandrashekhar से, जो पिछले 1500 दिनों से रोजाना एक पौधा लगा रहे हैं। उन्हें प्रकृति से बहुत लगाव है। वह हरियाली फैलाना चाहते हैं और इस तरह अपने आसपास के वातावरण को सुरक्षित रखना चाहते हैं। उनका जज्बा पर्यावरण संरक्षण के लिए प्रतिदिन एक पौधा लगाने का है। KN Chandrashekhar ने 1 जुलाई 2020 को प्रकृति हरित दीक्षा मिशन के हिस्से के रूप में पौधे लगाना शुरू किया। इसका उद्देश्य हरियाली फैलाना है। जब वे 11 वर्ष के थे तब उनके पिता ने उनमें पर्यावरण संरक्षण के महत्व के प्रति जागरूकता पैदा की। बड़े होने पर उनके पिता के शब्दों ने उन्हें ग्रीन मिशन शुरू करने के लिए प्रेरित किया। रोजगार हासिल करने के बाद उन्होंने 2016 से पर्यावरण संरक्षण के लिए प्रयास करना शुरू कर दिया। राजशेखर तेलंगाना के भद्राद्री कोठागुडेम जिले में सिंगरेनी कोलियरिज में केंद्रीय कार्यशाला में फीटर के रूप में काम करते हैं। 1 जुलाई 2020 को राजशेखर ने अपनी प्रकृति हरित दीक्षा के हिस्से के रूप में हर दिन एक पौधा लगाना शुरू किया। 8 अगस्त 2024 को वह एक मील के पत्थर पर पहुंचे जब उन्होंने 1500वां पौधा लगाया। इसके अलावा उन्होंने सिंगरेनी कोलियरिज में पौधे लगाने में मदद की। कुल मिलाकर उन्होंने 25,000 पौधे लगाए और 2 लाख पौधे वितरित किए। उन्होंने 10 लाख बीज बोए हैं और लक्ष्य 1 करोड़ बीज बोने का है। उन्होंने लोगों को प्लास्टिक बैग का उपयोग करने से हतोत्साहित करने के लिए 40,000 कपड़े के थैले वितरित किए। अपने कार्यालय के काम में भाग लेने से पहले और कार्यालय समय के बाद राजशेखर एक पौधा लगाते हैं और लोगों को पौधा लगाने के लिए प्रेरित करने के उद्देश्य से उनके साथ बातचीत भी करते हैं। उनके ग्रीन मिशन में स्कूली बच्चे भी शामिल हैं।
వివిధ రకాల గింజల్ని నేను రోడ్ల వెంబటి కానీ చెట్లు లేని ప్రదేశాలలో, గుట్టల మీద, అడవులలో ఈ విధంగా నాటాను.
मैंने 20,000 पौधे लगाए, 2 लाख पौधे वितरित किए और अब तक 10 लाख बीज बोए हैं। मैं प्लास्टिक की थैलियों से दूर रहने और उनके स्थान पर सूती थैलों का उपयोग करने की आवश्यकता के बारे में भी जागरूकता पैदा कर रहा हूं।
అదేవిధంగా ప్రతి ఒక్కరు కూడా కాటన్ బ్యాగ్స్ వాడాలి, ప్లాస్టిక్ బ్యాగ్స్ మానాలని చెప్పేసి అని నేను ప్రచారం చేస్తూ సుమారుగా ఒక 40,000 కాటన్ బ్యాగ్స్ని, కాటన్ సంబంధించిన బ్యాగ్స్ని ప్రజలకి పంచి వాటిని నేను ఈ విధంగా సేవలు చేస్తున్నానండి.
मैंने अब तक 40,000 कपड़े के थैले लोगों को मुफ्त में बांटे। मैं चाहता हूं कि युवाओं से लेकर वयस्कों तक हर कोई वृक्षारोपण अभियान अपनाए।
భవిష్యత్తులో ప్రతి ఒక్కరు కూడా ఈ విధంగా మొక్కలు నాటి మహావృక్షాలుగా చేయాలని చెప్పేసి అని నేను ప్రకృతి హరిత దీక్ష అనే ఈ యొక్క కార్యక్రమాన్ని చేపట్టి చిన్న విద్యార్థిని విద్యార్థుల కానించి ప్రముఖుల వరకు కూడా ఈ యొక్క దీక్షలు ఇచ్చి మొక్కలు నాటిస్తున్నాను.
मैं यह भी कहता हूं कि हर कोई अपने आवासीय परिसर में संचयन गड्ढे खोदे ताकि भूजल स्तर कम न हो। मेरे परिवार के सदस्य और सिंगरेनी कोलियरीज के अधिकारी मेरे मिशन में मेरा समर्थन कर रहे हैं।
ఈ యొక్క దీక్షని దేశవ్యాప్తం
2017 में राजशेखर ने अपने कार्यस्थल पर सेवानिवृत्त कर्मचारियों को गुलदस्ते के बजाय पौधे देने की प्रथा शुरू की। जब वह किसी शादी में शामिल होते हैं तो वह नवविवाहितों को उनके घर में एक पेड़ पर रखने के लिए एक पौधा और एक पक्षी का घोंसला देते हैं। अपने ग्रीन मोटर व्हीकल गार्डन में वह नर्सरी से पौधे खरीदते हैं और उन्हें लोगों को वितरित करते हैं। उन्हें पौधे लगाने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। हर महीने वह पौधा खरीदने के लिए अपने वेतन से लगभग 15,000 रुपए खर्च करते हैं। इस साल जुलाई में राजशेखर के साथ एक दुर्घटना हुई, जब वह अपने दोपहिया वाहन से गिर गए और कुछ दिनों तक बिस्तर पर ही पड़े रहे, लेकिन फिर भी वो रोजाना एक पौधा लगाने से पीछे नहीं हटे। राजशेखर हरियाली फैलाने और पर्यावरण संरक्षण में अपना योगदान देने में दूसरों के लिए प्रेरणा स्रोत हैं। Good News जज़्बा India के लिए तेलंगाना के भद्राद्री कोठागुडेम से वनमा शिवा की रिपोर्ट, DD news.
स्वच्छ वातावरण होगा, हरियाली होगी, तभी हम एक अच्छा जीवन जी सकते हैं और इस बात को ये बखूबी जानते हैं और हम सबको जानने की ज़रूरत है। वक्त एक छोटे से ब्रेक का है। ब्रेक के उस पार अच्छी खबरों का ये सफ़र अभी जारी रहेगा। आप देखते रहिए Good News जज़्बा India का।
कभी नाच गाना और बेहतरीन खाना, कभी सास बहू की नोकझोंक में स्वाद का मुस्कुराना, कभी रिश्तों में मुस्कुराहट और स्वाद भरना। असली मसालों का उपहार MDH बनाए खास हर त्योहार,
क्योंकि हर रिश्ता है स्वाद से जुड़ा।
आइए मनाएं खुशियों की दीपावली MDH मसालों वाली।
अरे क्या हो गया, पूरा का पूरा गांव यहाँ आ गया।
भैया इसी हाथ से चारा खिलाते हो, तभी तो आपके गाय भैंसों की ब्यात सबसे ज्यादा है।
पगले, ये चमत्कार इस हाथ का नहीं, हाथ में जो कपिला पशु आहार है उसका है, जो पशुओं की सेहत अच्छी रखता है और ब्यात भी बढ़ाता है। कपिला, देश का नंबर 1 पशु आहार।
बात जब पीढ़ियों के लिए बनने वाले घर की हो तो जिम्मेदारी बड़ी हो जाती है। गैलेंट समझता है ये जिम्मेदारी। अब डबल एम रिब्स के साथ गैलेंट एडवांस TMT rebar, निर्माण का रियल हीरो।
जिंदगी की हर छोटी बड़ी जरूरत के लिए आप जो सपने सजाते हैं, बस उसी उम्मीद को तो हम सहारा लगाते हैं। SIP आपकी सेविंग्स को आपकी खातिर काम पर लगाएगी। आज ही अपनी पहली SIP की शुरुआत करें। अधिक जानकारी के लिए अपने वित्तीय सलाहकार से परामर्श करें। LIC mutual fund द्वारा निवेशक शिक्षा की एक पहल।
म्यूचुअल फंड निवेश बाजार के जोखिम के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।
ये तुम्हारा खेत नहीं, खेल का मैदान है। अकेले क्या कर लोगे?
अकेले नहीं, मेरे साथ है मेरा यार, जिसके सामने हुई अड़ियल मंडूसी की भी हार, तुम्हारी तरह। IIL के ट्रैक्टर ब्रांड का मिलियन, गेहूं का पहरेदार, अड़ियल मंडूसी की हार।
बेटियां घर की रौनक हैं।
बेटियां घर संवारती हैं, बेटियां पीढ़ियां सजाती हैं, बेटियां घर की बुनियाद कहलाती हैं। बेटियों को सलाम करता है मोंगिया स्टील, स्टील का बादशाह।
गोल्डी मसाले के 100 ग्राम के स्पेशल पैक्स में फ्रेशनेस लॉक है। ऐसे गोल्डी मसाले जहां जाएं रिश्ते बनाएं।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं Good News जज़्बा India का। हम अक्सर कहते हैं कि उम्र तो बस एक नंबर है और ऐसी बहुत सारी कहानियां आपने देखी भी होंगी और ऐसी ही एक उम्र को मात देती हुई जज्बे और हौसले की कहानी आपको दिखाने जा रहे हैं। जी हाँ, आपको पंचकूला निवासी उषा शर्मा से मिलवाएंगे जो 86 वर्ष की हो चुकी हैं, लेकिन उनका खेलों में गजब का जज्बा है। उन्होंने खेलों में हाथ आजमाइश की और बहुत सारे मेडल भी अपने नाम कर लिए। नाम उषा शर्मा, उम्र 86 वर्ष, लेकिन जुनून और जज्बा किसी युवा से कम नहीं। इसी साल जून में हुई Singapore Masters Track and Field Association की ओर से सिंगापुर में आयोजित स्पोर्ट्स चैंपियनशिप में 5 गोल्ड मेडल प्राप्त किए। पंजाब विद्यालय शिक्षा बोर्ड से सेवानिवृत्त उषा शर्मा का जज्बा कुछ ऐसा ही है। दरअसल पहले उन पर बोर्ड कार्यालय में किताबों के प्रकाशन की जिम्मेदारी थी। सारा दिन बैठने का ही काम होता था, परंतु सैर करने का बहुत शौक था जो नौकरी के कारण पूरा नहीं हो पाया। सेवानिवृत्त होने के बाद सैर के जुनून को पूरा करना शुरू किया। इस दौरान एक साथी ने उन्हें खेलों में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित किया। कुछ वर्षों तक तो उन्होंने इस पर गौर नहीं किया, परंतु फिर हरियाणा के लिए खेलना शुरू कर दिया और मेडल आए तो जुनून को मानो नए पंख मिल गए।
इंटरनेशनल में जाने का मुझे सबसे पहले मौका मिला ऑकलैंड। वहाँ पे हमारे एक जो हरियाणा के मास्टर्स थे, तो हमारी एक टीम गई थी, तो वहाँ पे मुझे सिल्वर मिला। इस साल हम गए हैं सिंगापुर में, तो वहाँ मुझे 3 गोल्ड मिले हैं प्लस 85 कैटेगरी में। वो बड़ा अच्छा लगता है, सब मोटिवेट होते हैं। मैंने अपने जो पुराना पैशन था कि मैं सैर करनी है, तो मैं सैर को ही अपना पैशन बना के सैर करती रही। और वहीं पे मुझे WC Goyal जी मिले, उन्होंने मुझे मोटिवेट किया।
3 साल पहले हरियाणा के लिए खेलने से शुरू हुआ ये सफर आगे बढ़ता ही गया। उषा ने दूसरे राज्यों में जाकर भी खेलना शुरू कर दिया। सबसे पहले हिमाचल प्रदेश, विदिशा, जयपुर, पंचकुला में दक्षिण में हुई अनेक राष्ट्रीय मास्टर्स प्रतियोगिताओं में भाग लिया।
और 2013 के बाद से कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। उन्होंने 60, 80, 100 और 200 metre shot put, discus throw में कई मेडल प्राप्त किए। बैडमिंटन में भी हाथ आजमाई की। बैडमिंटन में भी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिताओं में भाग लिया। राष्ट्रीय स्तर पर डबल्स, सिंगल और मिक्स्ड डबल में भी राष्ट्रीय स्तर पर विशाखापट्टनम, ऊटी और जयपुर में हुई प्रतियोगिताओं में पदक प्राप्त किए। स्पेन स्थित अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में देश का प्रतिनिधित्व किया।
मैं 100 मीटर, 80 मीटर, 200 मीटर और शॉट पुट और डिस्कस थ्रो में तो मैं भाग लेती ही रही हूँ और कई मेडल भी, जैसे मैंने आपको बताया है, लिए हैं। इसके अलावा भी मैं कॉलेज के टाइम में बैडमिंटन खेलती थी, मैंने उसके पे भी ध्यान दिया। नेशनली विशाखापट्टनम, गोवा और जयपुर में भी पार्ट लिया, तो वहाँ पे भी मेडल्स लिए हैं। इसके अलावा we qualified for the going for foreign country just like Spain. आप अपने सेहत का ज़रूर ध्यान रखिए। सेहत है तो ज़िंदगी है, ज़िंदगी है तो ज़िंदा दिली आदमी करता। जो मन में आपके आए तो आप करिए।
उषा शर्मा चाहती हैं कि सभी अपने स्वास्थ्य के प्रति सजग हों। सेहत है तो जिंदगी है और जिंदगी है तो जिंदा दिली है। कुछ बेहतर करने के लिए आयु की चिंता ना करें, बल्कि अपने काम को पूरी तन्मयता से करें। Good news जज़्बा India के लिए पंचकूला से सुमन बाला की रिपोर्ट, DD news. और अब आपको मिलवाते हैं 95 वर्ष की उम्र के असम के भोला राम सैकिया से, जो एक आम व्यक्ति नहीं है बल्कि एक खास शख्सियत बन गए हैं, वो भी अपने कामों से। और जो दृढ़ समर्पण है, प्रतिज्ञा है उनकी काम के प्रति, वो देखने लायक है। और साथ ही साथ बड़ी बात यह है कि इस उम्र में आने तक वो कभी डॉक्टरों के पास नहीं गए हैं, ना ही उन्होंने कोई दवाइयाँ खाई हैं। कैसे ये सारे काम कर रहे हैं, कैसे अपनी सेहत को दुरुस्त रखे हुए हैं, आइए देखते हैं। 95 साल की उम्र में भोला राम सैकिया सिर्फ एक आम बुजुर्ग नहीं है, उनके लिए उम्र सिर्फ एक संख्या है और जुनून वक्त से परे। भूरे बाल और सौम्य मुस्कान वाले एक आकर्षक व्यक्ति गोलाघाट जिले के अंतर्गत मेलमारा इलाके के एक छोटे से घर में अपने बेटे, बहू और पोते पोतियों के साथ रहते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस उम्र में भी भोलाराम सैकिया किसी अस्पताल नहीं जाते और ना ही कोई दवा लेते हैं। अभी भी वो किताबें पढ़ सकते हैं और बिना किसी चश्मे का उपयोग किए बांस का काम करते हैं। वो अपनी आजीविका कमाने के लिए बांस के बर्तन, होल्डर और छलनी सहित बांस के विभिन्न उत्पाद बनाते हैं और बेचते हैं।
उन्होंने अपने उत्पाद जोरहाट, गोलाघाट, बोकाखाट, मोरीगांव और कई अन्य स्थानों पर बिक्री के लिए भेजे हैं। क्षेत्र के लोग उन्हें सम्मान की दृष्टि से देखते हैं और क्षेत्र में होने वाले कार्यक्रमों में आमंत्रित करते हैं और उनकी सलाह मानते हैं।
खराही को बनाओ, पासी को बनाओ, कोला को बनाओ, डला भी बनाओ, बिना चश्मा में सब काम करता है। महीना में 500 हजार कमानी हो जाए है।
भोलाराम सैकिया बचपन से ही बांस का काम कर रहे हैं। उनके लिए ये सिर्फ एक काम नहीं है, बल्कि जिंदगी का एक अहम हिस्सा बन गया है। वो मानते हैं कि आज की पीढ़ी को किसी आसान तरीके से पैसे की उम्मीद नहीं करनी चाहिए, बल्कि कड़ी मेहनत करनी चाहिए और पैसा कमाना चाहिए। 95 साल की उम्र में भोलाराम सैकिया हमें सिखाते हैं कि समर्पण और कड़ी मेहनत की भावना कभी पुरानी नहीं होती। Good News जज़्बा India के लिए असम के गोलाघाट से ब्यूरो रिपोर्ट, DD news. तो ये खबरें सही मायनों में दर्शाती हैं कि उम्र बस एक नंबर है, जरूरत है सही राह चुनने की, सही काम करने की, और फिर देखिए क्या होता है। वक्त एक और छोटे से ब्रेक का है, जल्द हाजिर होंगे कुछ और अच्छी खबरों के साथ। आप देखते रहिए Good News जज़्बा India का।
कभी नाच गाना और बेहतरीन खाना, कभी सास बहू की नोकझोंक में स्वाद का मुस्कुराना, कभी रिश्तों में मुस्कुराहट और स्वाद भरना। असली मसालों का उपहार MDH बनाए खास हर त्योहार,
क्योंकि हर रिश्ता है स्वाद से जुड़ा।
आइए मनाएं खुशियों की दीपावली MDH मसालों वाली।
बेटियां घर की रौनक हैं, बेटियां घर संवारती हैं, बेटियां पीढ़ियां सजाती हैं, बेटियां घर की बुनियाद कहलाती हैं। बेटियों को सलाम करता है मोंगिया स्टील, स्टील का बादशाह।
हमारा डेजर्ट आ गया पर हमारी चैंपियन नहीं आई अब तक।
बिल भरने के पहले तो आएगी ना।
सो गर्ल्स, क्या हो रहा है?
बिल हो रहा है। चल अपना कार्ड दे। पिन दे।
RBI कहता है अपना पिन, OTP, CVV या इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड किसी को ना दे। ऑनलाइन बैंकिंग सिर्फ अपने ही कंप्यूटर, मोबाइल और सिक्योर नेटवर्क से करें। हाँ, ये खाने की चैंपियनशिप थी क्या? RBI कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
एक ऐसा तबका जो रिटायरमेंट के बारे में आज भी बिल्कुल नहीं सोचता वो है औरतें। औरतें कमा के भी वल्नरेबल हैं। सो NPS एक इक्वालिटी ला रहा है, हम सब एक बराबर प्लेटफॉर्म पे हैं।
अपने बेहतर कल को सुनिश्चित करने के लिए
NPS जरूरी है।
बात जब पीढ़ियों के लिए बनने वाले घर की हो तो जिम्मेदारी बड़ी हो जाती है। गैलेंट समझता है ये जिम्मेदारी। अब डबल एम रिब्स के साथ गैलेंट एडवांस TMT rebar, निर्माण का रियल हीरो।
सोने की चमक और बढ़ जाती है जब वो खरा हो।
अब आप कहेंगे कि ये सोना खरा है, ये मैं कैसे जानती हूँ? मैं क्या जौहरी हूँ? जी नहीं, लेकिन BIS ने इसे बहुत आसान बना दिया है। गोल्ड ज्वेलरी पर 6 अंकों वाले HUID code के साथ हॉलमार्किंग मैंडेटरी कर दी है। हॉलमार्क देखकर ही गोल्ड ज्वेलरी खरीदें। और हाँ, हॉलमार्क ज्वेलरी की ऑथेंटिसिटी चेक करने के लिए BIS आपके लिए लाया है BIS care app. इसे अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लीजिए। जब भी गोल्ड ज्वेलरी खरीदें, BIS care app से हॉलमार्क्ड गोल्ड ज्वेलरी की ऑथेंटिसिटी चेक करें। BIS है विश्वास का प्रतीक।
BIS, inspiring quality.
Goldie मसाले के 100 ग्राम के स्पेशल पैक्स में फ्रेशनेस लॉक है। ऐसे गोल्डी मसाले जहां जाएं रिश्ते बनाएं।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं Good News जज़्बा India का, और अब आपको मिलवाएंगे टीम वाटर वॉरियर्स से। जी हाँ, टीम वाटर वॉरियर्स ने बीड़ा उठाया है पंजाब में गंदी हो चुकी नदियों की सफाई का। हर रविवार ये टीम निकल पड़ती है अपने काम पर और कूड़ा कचरा उठाते हैं, साथ ही साथ नदियों की सफाई जी जान से करते हैं। और किस तरह से इनका जो काम है वो अब रंग लाता हुआ दिखाई दे रहा है, आइए देखते हैं।
लुधियाना में सतलुज नदी के किनारे कूड़ा उठा रहे हैं ये युवा। ये पंजाब के कुछ युवाओं की टीम है जो खुद को वाटर वॉरियर्स पंजाब कहते हैं। पंजाब में जल संकट को देखते हुए ये योद्धा नदियों को प्रदूषण मुक्त करने का प्रयास कर रहे हैं। उनकी टीम के सदस्य बलकार सिंह ने बताया कि वे हर सप्ताह सतलुज नदी की सफाई करने आते हैं और वाटर वॉरियर्स पंजाब के प्रणेता मंजीत सिंह ब्यास सतलुज और रावी नदियों की भी सफाई करते हैं।
आसपास के लोग, लुधियाना के आसपास के, जलंधर के, फिलौर के लोग भी हमारे साथ आके जुड़ रहे हैं। हमारे साथ हमारी पूरी टीम तैयार हो गई है। हमारी टीम में 150 से लेके 200 से ज़्यादा भी हमारी अब टीम बन चुकी है। तो अलग अलग लेवल पे काम कर रहे हैं वो। यहाँ भी सफाई होती है, दूसरी नदियों पे भी सफाई कर रहे हैं। कूड़ा कचरा हम लोगों ने फेंक रखा है यहाँ पे, उसकी सफाई करें, अपने अपने पे लेवल पे काम करते रहें। ये देखो, ये जो पानी है ये किसी ने एक आदमी ने तो यूज़ करना नहीं है, ये सारे पंजाब के लिए है। तो मेरी सभी लोगों को विनती है कि आप आएँ, सतलुज की सफाई रखें।
हर रविवार को वाटर वॉरियर्स पंजाब के कुछ युवा लाडीवाल के पास सतलुज नदी के पुल के ऊपर और नीचे सफाई करते हैं और लोगों को नदी में कुछ भी ना फेंकने के बारे में जागरूक करने का प्रयास करते हैं। जल योद्धा हरजोत कौर ने कहा कि उनका मिशन पंजाब की नदियों और पानी को साफ करना और लोगों को जागरूक करना है।
हमने पानी की सफाई करनी है, पानी को प्रदूषित होने से बचाना है। पानी की जो बूंद बूंद की है हमारे लिए कीमती है। आने वाले समय में पानी की कमी से बहुत कुछ हो सकता है। सो अगर हम आज इसको बचा लेते हैं तो आने वाले टाइम में हमें लाइक पछताना नहीं पड़ेगा।
युवाओं ने बताया कि नदियों के जल को शुद्ध करने की आवश्यकता क्यों है और ये प्रेरणा उनमें कैसे जगी।
आज हम सतलुज दरिया पे खड़े हुए हैं, जहाँ पे हमारी वाटर वॉरियर की टीम पूरी आई हुई है। मेरा नाम कृति है। मैं लास्ट 2 to 3 month से लास्ट में यहीं पे वाटर वॉरियर की टीम को मैंने ज्वाइन किया हुआ है। मैं डेली अप डाउन करती थी। मैं एक जॉब करने वाली लड़की हूँ। मैं डेली यहाँ से अप डाउन करती थी, तो मैं देखती थी कि लोग कुछ कुछ भी उनके घर में पड़ा है, कोई भी कूड़ा पड़ा है या कुछ भी पड़ा है, वो यहाँ पे आके जल प्रवाह कर देते हैं। लेकिन मुझे ये देख के बहुत दुख लगता था कि लोग इसको साफ़ क्यों नहीं रखते, क्योंकि ये पूजने वाली जगह नहीं है, ये बचाने वाली जगह है।
हमें उम्मीद है कि वाटर वॉरियर्स पंजाब की पहल से प्रेरणा लेकर और भी लोग पंजाब के पर्यावरण की गिरावट को रोकने के लिए इस अभियान का हिस्सा बनेंगे। पंजाब से ब्यूरो रिपोर्ट, DD news.
किसी ने सच ही कहा है कि आप कोशिश तो कीजिए, कारवां खुद ही बनता चला जाएगा और रास्ते खुद ही खुलते चले जाएंगे, और कुछ ऐसा ही हो भी रहा है। हमने तमाम कहानियां देखी, किस तरह से लोग कदम बढ़ा रहे हैं और उनके साथ लोग जुड़ते चले जा रहे हैं। आपसे भी अनुरोध है कि आप भी कुछ ना कुछ अच्छा करते रहिए, खास करते रहिए, देश और समाज के विकास में अपना योगदान ज़रूर दीजिए। अगले हफ्ते फिर होगी आपसे मुलाकात कुछ और अच्छी कहानियों के साथ। तब तक के लिए हमारी पूरी टीम को दीजिए अनुमति। नमस्कार।